दोस्तों, यदि आप डायग्नोसिस करना किसी पशु को सीख गए तो यह जो आप भैंस देख रहे हैं इसको आसानी से ठीक किया जा सकता है। ऐसे वाले केस को हम मात्र कुछ दवा लगाकर आसानी से इस भैंस को बचाया जा सकता है, क्योंकि दोस्तों यह केस है meningitis का। हम meningitis का लोग पहचान नहीं पाते, इसके सिम्टम्स ही आते हैं, वह पशु गर्दन घुमाता है, नीचे करता है, गर्दन को ऊपर की ओर कर लेता है और पशु की अचानक से डेथ हो जाती है। यह सिम्टम्स आते हैं meningitis में। तो दोस्तों यदि आप इसको पहचानने में सक्षम रहते हैं, जैसे मैं जो आपको इस वीडियो में दिखा रहा हूँ, यदि ऐसे सिम्टम्स आपको किसी एनिमल्स में दिखाई दे तो आप तुरंत उसको यह ट्रीटमेंट करिए और आप उसको आसानी से बचा सकते हैं। दोस्तों इसमें ट्रीटमेंट के रूप में हम बात करें तो सबसे पहले हम इसमें एक एंटीबायोटिक लगाएंगे। एंटीबायोटिक इंजेक्शन में हम इसको एमोक्सिरम फोर्ट साढ़े चार ग्राम सुबह शाम लगातार तीन दिन तक दीजिए। एमोक्सिरम फोर्ट। मल्टीविटामिन इंजेक्शन हाईविट पंद्रह पंद्रह एम एल सुबह शाम लगातार तीन दिन तक लगाइए। आप इसमें ड्रिप के रूप में एन एस नॉर्मल सलाइन एक एक लीटर सुबह शाम लगातार तीन दिन तक दीजिए। उसके अंदर आप एक कॉर्टिसोन इंजेक्शन आता है दोस्तों, जिसको हम बोल सकते हैं डेक्सोना, पाँच पाँच एम एल आप इसको दो दिन तक आई वी दीजिए। और इसके अलावा आप इस ड्रिप में vitamin B one, B six, B twelve का इंजेक्शन हमारा ट्राइबियोट आता है। देन इसके अलावा आप न्यूरोकाइंड भी इंजेक्शन ड्रिप में मिलाकर ऐसे केस में जब आप लगाते हैं meningitis के केस में, तो ऐसे पशु को हम आसानी से बचा सकते हैं। देन यहाँ पर तुरंत यदि आप पहुंच गए और आपको ऐसे सिम्टम्स दिख रहे हैं तो सबसे पहले आपको इंजेक्शन लगाना है दोस्तों यहाँ पर जैलाजिन, क्योंकि पशु के दिमाग में बहुत ज़्यादा दर्द होता है, उस दर्द को ख़त्म करने के लिए हम लगाएंगे वहाँ पर जैलाजिन इंजेक्शन। आप वन एम एल भी लगा सकते हैं, बड़ा केटल है। तो दोस्तों आप यदि वन एम एल लगा देंगे तो पशु तुरंत शांत हो जाएगा और वह एकदम से मरेगा नहीं और एकदम से ठीक हो जाएगा। वीडियो पसंद आए हो दोस्तों के साथ शेयर करना, लाइक कमेंट और सब्सक्राइब करना। बहुत बहुत धन्यवाद।